इसी में शॉर्ट आंसर बेस्ड क्वेश्चंस हैं। थ्री मार्क्स के फाइव क्वेश्चन अपने को सॉल्व करना है, टोटल फिफ्टीन मार्क्स का है। इसमें क्वेश्चन ट्वेंटी फाइव है, how was the social and political situation of India affected by the first world war, explain. कि जो सोशल और पॉलिटिकल सिचुएशन था, स्थिति था भारत का, वो किस प्रकार से फर्स्ट वर्ल्ड वार में प्रभावित हुआ था, उसको इसके आंसर में हम लोगों को एक्सप्लेन करना है। देखिए इसका आंसर जो है ना यहाँ पे दिया हुआ है कि first of all the war created a new economic and political situation. ये जो फर्स्ट वर्ल्ड वार ने एक नया इकोनॉमिक और पॉलिटिकल सिचुएशन को क्रिएट किया था। It led to a huge increase in defence expenditure which was financed by war loans and increasing taxes. Custom duties were raised and income tax introduced. और ये जो युद्ध का खर्चा था उससे डिफेंस एक्सपेंडिचर बढ़ा, जिसको फाइनेंस किया जा रहा था लोन के द्वारा और टैक्स बढ़ाकर, जिससे कस्टम ड्यूटी बढ़ाया गया और इनकम टैक्स इंट्रोड्यूस किया गया। Through the war years price increased doubling between 1913 and 1918। और जो युद्ध का समय था 1913 से 1918 के बीच में प्राइस डबल हो चुका था, leading to extreme hardship for the common people. आम लोगों का जीना मुहाल हो चुका था। Villages were called upon to supply soldiers and the force recruitment in rural areas caused wide spread anger. और गांव के लोगों को बोला गया कि वो सैनिक सप्लाई करें और ज़बरदस्ती का रिक्रूटमेंट होने लगा ग्रामीण क्षेत्रों में, जिससे लोगों में काफ़ी ज़्यादा गुस्सा था। Then in 1918-19 and 1920-21 crops failed in many parts of India resulting in acute shortage of food. और उसी समय में फसल बर्बाद हो गए थे भारत के कई भागों में, जिसके कारण खाने की कमी हो गई थी। This was accompanied by an influenza epidemic. उसके साथ में एक महामारी आ चुका था इन्फ्लुएंजा का। According to the census of 1921, 12 to 13 million people perished as a result of famines and epidemic. कि उस समय का जो सेंसस था 1921 का, वो बताता है कि एक करोड़ बीस लाख से लेकर एक करोड़ तीस लाख लोग बीमारी और भूखमरी के कारण मारे गए थे। तो इसमें से तीन पॉइंट को हमको लिखना है। अब इसके आंसर में फर्स्ट पॉइंट लिखेंगे, the war created huge increase in defence expenditure which was financed by war loans and increasing taxes, custom duties were raised and income tax introduced. तो इस पॉइंट को हम समझ चुके हैं। इसका सेकंड पॉइंट लिखेंगे कि during the war years prices increased and doubled between 1913 and 1918 which led to extreme hardship for the common people. Third point लिखेंगे, crop failed in many parts of India resulting in acute shortage of food, millions died as a result of hunger, famines and the epidemic. तो इसमें ध्यान रखना है सिक्सटी वर्ड्स के लिमिट में हमको लिखना है। क्वेश्चन ट्वेंटी फाइव का आर है, how did the Indian merchants and industrialist relate themselves to the civil disobedience movement, explain. कि किस प्रकार से जो भारतीय व्यापारी और उद्योगपति थे उन्होंने जो सिविल डिसोबीडियंस था, सविनय अवज्ञा आंदोलन है, उसमें से अपने आप को रिलेट किया, इसको हमको इसमें एक्सप्लेन करना है, समझाना है।
देखिए इसका आंसर दिया हुआ है यहाँ पे कि during the First World War Indian merchants and industrialist had made huge profits and become powerful. तो फर्स्ट वर्ल्ड वार के समय में जो अपॉर्चुनिटीज मिला था उसके कारण भारत के जो व्यापारी उद्योगपति थे उन्होंने काफ़ी लाभ कमाया और पावरफुल हो गए। Keen on expanding their business, they now reacted against colonial policies that restricted business activities. और अपना बिजनेस बढ़ाने के कारण वो ऐसे पॉलिसी के विरुद्ध में थे जिससे उनका बिजनेस जो है रुकता था। They wanted protection against imports of foreign goods and rupee sterling foreign exchange ratio that would discourage imports. वे चाहते थे कि इम्पोर्ट्स के ऊपर प्रोटेक्शन मिले उनको फॉरेन गुड्स के साथ में, और साथ ही साथ वो चाहते थे कि रुपी स्टर्लिंग फॉरेन एक्सचेंज जो है उसका रेशियो जो है इस प्रकार से रहे कि इम्पोर्ट डिस्करेज हो, जिससे उनका प्रोडक्शन और एक्सपोर्ट बढ़े। To organise business interest they form the Indian Industrial and Commercial Congress in 1920 and the Federation of Indian Chamber and Commerce and Industries FICCI in 1927, led by prominent industrialists like Purushottam Das Thakur Das and G D Birla. The industrialists attacked the colonial control over the Indian economy and supported the civil disobedience. तो उन्होंने फिक्की बनाया और इसके साथ में जो पुरुषोत्तम दास थे और जी डी बिरला थे उनके लीडरशिप में उन्होंने सपोर्ट किया सिविल डिसोबीडियंस को। तो इसमें देखिए और भी चीज़ें दी हुई हैं, तो इसमें से तीन पॉइंट अपने को लिखना है। अब इसके आंसर में इसका फर्स्ट पॉइंट लिखेंगे कि Indian merchants and industrialist gave financial assistance to the civil disobedience movement and refuse to buy or sell imported goods. ये वाला पॉइंट हम समझ चुके हैं। फिर इसका सेकंड पॉइंट लिखेंगे कि they reacted against colonial policies that restricted business activities. For this they formed the Indian Industrial and Commercial Congress in 1920 and the Federation of the Indian Chamber of Commerce and Industries FICCI in 1927. और इसका थर्ड पॉइंट लिखेंगे they wanted protection against the imports of foreign goods and the rupee sterling foreign exchange ratio that would discourage imports. Question 26 है examine the factors that influence the distribution pattern of the railway network in India. हमको बताना है कि कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो प्रभावित करते हैं जो रेलवे नेटवर्क है उसके वितरण को, डिस्ट्रीब्यूशन पैटर्न को भारत में। इसका आंसर यहाँ पे दिया हुआ है कि the distribution pattern of the railway network in the country has been largely influenced by physiographic, economic and administrative factors. कि जो डिस्ट्रीब्यूशन पैटर्न है रेलवे नेटवर्क का हमारे देश में वो ज़्यादातर प्रभावित होता है फिजियोग्राफिक, इकोनॉमिक और एडमिनिस्ट्रेटिव फैक्टर से। The northern plains with their vast level land, high population density and rich agricultural resources provided the most favourable condition for their growth. और जो उत्तरी भारत के मैदान है वहाँ पे जनसंख्या ज़्यादा है और खेती-बाड़ी के रिसोर्सेज अच्छे हैं, जिनके कारण रेलवे लाइन के लिए कंडीशन जो है काफ़ी अच्छा है। However a large number of rivers requiring construction of bridges across their wide beds posed some obstacles. लेकिन जो बड़ी संख्या में नदियां हैं उनमें बड़े बड़े ब्रिज बनाने पड़ते हैं, जिसके कारण कुछ बाधाएं आती हैं। In the hilly terrains of the peninsular region railway tracks are laid through low hills, gaps और टनल्स। और जो पहाड़ी क्षेत्र हैं प्रायद्वीपीय भाग में, वहाँ पे रेलवे लाइनों को लो हिल्स में, घाटियों में और टनल्स में बनाया जाता है। The Himalayan mountainous regions too are unfavourable for the construction of railway lines due to high relief, sparse population and lack of economic opportunities. Likewise, it was difficult to lay railway lines on the sandy plain of western Rajasthan, swamps of Gujarat, forested tracts of Madhya Pradesh, Chhattisgarh, Odisha and Jharkhand. उसी प्रकार से जो छत्तीसगढ़ है, उड़ीसा है, झारखंड है, राजस्थान है, इनमें भी रेलवे लाइन बिछाना जो है ना कठिन है। The contiguous stretch of Sahyadri could be crossed only through gaps or passes, ghats. In recent times the development of the Konkan railway along the west coast has facilitated the movement of passenger and goods in this most important economic region of India. और जो कोंकण रेलवे का डेवलपमेंट हुआ है उसके कारण उस रीजन में काफ़ी ज़्यादा पैसेंजर और गुड्स का मूवमेंट बढ़ा है। It has also faced a number of problem such as sinking of track in some stretches and landslides. लेकिन चूँकि वहाँ पे बहुत सारा जियोग्राफिकल प्रॉब्लम है उसके कारण वहाँ पे लैंडस्लाइड होता है और कई जगह जो ट्रैक है वो सिंक हो जाता है, डूब जाता है। तो इन्हीं में से तीन पॉइंट को हमको लिखना है। अब इसके आंसर में फर्स्ट पॉइंट लिखेंगे कि the distribution pattern of the railway network in the country has been largely influenced by physiographic, economic and administrative factors. तो ये वाला पॉइंट हम समझ चुके हैं। सेकेंड पॉइंट लिखेंगे the northern plains with their vast level land, high population density and rich agricultural resources provided the most favorable condition for their growth. और इसका थर्ड पॉइंट लिखेंगे कि desert of Rajasthan, on the sandy plain of western Rajasthan it is very difficult to, to lay railway lines which has hindered the development of railways. तो देखिए यहाँ पे मैंने तीन पॉइंट डिस्कस किया है, तीन पॉइंट बताया है, लेकिन हमने जो समझा है कभी कई सारे पॉइंटों को समझा है, उनको भी आप इसके आंसर में लिख सकते हैं, उसमें कोई गलत नहीं होगा, आपको पूरा नंबर मिलेगा। क्वेश्चन 27 है, in what ways multinational corporation MNC different from other companies, explain with an example. कि किस प्रकार से जो बहुराष्ट्रीय कंपनियां हैं, मल्टीनेशनल कॉरपोरेशंस एम एन सीज हैं, वो जो डोमेस्टिक कंपनीज हैं जिसको इसमें अदर कंपनीज बोला गया है उनसे अलग हैं। इसको एक एग्जांपल के साथ हम लोगों को एक्सप्लेन करना है। जो मल्टीनेशनल कॉरपोरेशंस होते हैं उनका जो ऑपरेशन का एरिया होता है वो कई कंट्रियों में होता है, जैसे कि एग्जांपल इन्फोसिस। लेकिन जो डोमेस्टिक कंपनीज होते हैं उनका जो एरिया होता है वो केवल उसी कंट्री में होता है जिस कंट्री में वो ऑपरेट करते हैं।
दूसरा, जो कंपनीज होते हैं जैसे इन्फोसिस है, ये बहुत सारे कारणों के कारण कई देशों में फैले होते हैं, कई कंट्रीज में अपने आप को एक्सपेंड करके रखते हैं, क्योंकि ये उनको काफ़ी चीप पड़ता है। जिस देश में जो चीज़ सस्ता होता है उस देश में उस चीज़ को ये लोग करते हैं। ऑपरेशनल कास्ट इनके लिए काफ़ी कम हो जाता है और न्यू मार्केट्स इनको मिलते हैं, चीपर रिसोर्सेज मिलते हैं, जिसके कारण इनके फाइनेंशियल मैनेजमेंट के ऊपर काफ़ी ज़्यादा अफेक्ट होता है। लेकिन इसके साथ ही साथ रिस्क भी इनका बढ़ जाता है। जैसे इसमें मैंने इन्फोसिस का एग्जांपल लिया है, आप टीसीएस का भी एग्जांपल ले सकते हैं। तो जो इन्फोसिस का फाइनेंशियल मैनेजमेंट है वो डोमेस्टिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट से बिल्कुल अलग होता है। जो डोमेस्टिक कंपनियां होती हैं उनके साथ में एक्सचेंज रेट का कोई प्रॉब्लम नहीं होता, लेकिन जो मल्टीनेशनल कॉर्पोरेशंस होते हैं उनके साथ में एक्सचेंज रेट का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है। अगर एक्सचेंज रेट बढ़ता है तो उनके जो प्रॉफिट हैं या उनका जो रेवेन्यू है उसके ऊपर इसका एक गहरा इम्पैक्ट आता है। तीनों में से तीन पॉइंट्स को हमको इसके आंसर में लिखना है। अब इसके आंसर में फर्स्ट पॉइंट लिखेंगे कि multinational corporations owns and operates production across various countries of the world while domestic companies do not. Example Infosys, TCS. इस पॉइंट को हम समझ चुके हैं। सेकेंड पॉइंट लिखेंगे companies Infosys expand globally for various reasons such as to gain access to new markets, lower resources cost and lower operational cost. अब इसका थर्ड पॉइंट लिखेंगे कि MNCs are susceptible to currency rates that vary depending on the level of inflation in the foreign countries whereas they operate in contrast to other companies. ते भी हम समझ चुके हैं। क्वेश्चन 28 है differentiate between democratic and non democratic government, कि जो डेमोक्रेटिक और नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट होते हैं, लोकतांत्रिक और अलोकतांत्रिक गवर्नमेंट होते हैं, उनके बीच के अंतर को हमको इसमें बताना है। देखिए डेमोक्रेटिक और नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में जो डिफरेंस है, अगर आप इसको अच्छे से पढ़ेंगे तो इसमें दिया हुआ है कि डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट जो है ना ट्रांसपेरेंट होते हैं, लेजिटिमेट होते हैं, अकाउंटेबल होते हैं। वहीं पे जो नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट होते हैं वो केवल कुछ लोगों के द्वारा चुने गए होते हैं। डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट जो है डिग्निटी और फ्रीडम सबको प्रोवाइड करते हैं बिना कोई भेदभाव के, बिना कोई डिस्क्रिमिनेशन के। और कोई भी कन्फ्लिक्ट होता है डेमोक्रेसी में तो डिबेट, डिस्कशन और निगोशिएशन के थ्रू में वो सॉल्व होता है, ना कि किसी एक के मर्जी से। इसमें माइनॉरिटी और मेजॉरिटी के बीच में कॉपरेशन होता है और एक बहुत ही कॉमन फिनोमेना है डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट का। और इससे लोगों का जो डिग्निटी है वो बढ़ता है। साथ ही साथ यहाँ पे रेगुलर फ्री और फेयर इलेक्शंस होते हैं और जो भी मेजर पॉलिसीज़ हैं उसमें पब्लिक डिबेट होता है, कोई भी गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज कर सकता है। तो ये पूरा का पूरा जो पेज है ना, दोनों पेज में आप काफ़ी अच्छे से इसको पढ़ सकते हैं और बहुत सारा पॉइंट इसमें लिख सकते हैं। तो चलिए तीन पॉइंट हम लोग लिखते हैं। अब इसके आंसर में देखिए एक टेबल बना दीजिएगा, जैसे मैंने बनाया हुआ है। एक साइड में डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट लिखिएगा, एक तरफ नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट। तो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट और नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में जो पहला पॉइंट है डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट का कि it is transparent, legitimate and accountable. और उसी में हम नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में लिखेंगे it is selected and formed at its own discretion.
सेकेंड पॉइंट लिखेंगे कि it provides dignity and freedom to all and resolved conflicts through debate and discussions. और नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में लिखेंगे कि rights and freedoms are restricted, rulers are superior and above law. अब इसके थर्ड पॉइंट में लिखेंगे कि people elected representatives in the government, example democracy. और power inherited are taken by force by a dictator or the military, example dictatorship, absolute monarchy.
Question 29 है, tertiary sector is different from other sectors, justify the statement with suitable arguments. कि जो टर्सरी सेक्टर होता है वो जो बाकी दो सेक्टर हैं प्राइमरी और सेकेंडरी उससे अलग होता है। ये जो स्टेटमेंट है इसको एक सूटेबल आर्गूमेंट के साथ, एक अच्छे तर्क के साथ हम लोगों को जस्टिफाई करना है। अगर इस पेज को आप ध्यान से पढ़ेंगे तो इसमें टर्सरी सेक्टर और प्राइमरी सेक्टर और सेकेंडरी सेक्टर के बारे में काफ़ी डिटेल में दिया हुआ है। तो जो टर्सरी सेक्टर होता है वो बेसिकली एक सर्विस सेक्टर है, जबकि प्राइमरी और सेकेंडरी सेक्टर जो होते हैं वो गुड्स प्रोवाइड करते हैं, गुड्स प्रोड्यूस करते हैं। टर्सरी सेक्टर जो है सपोर्ट करता है, हेल्प करता है डेवलपमेंट में प्राइमरी और सेकेंडरी सेक्टर के। टर्सरी एक्टिविटीज जो होते हैं वो असिस्ट करते हैं प्रोडक्शन प्रोसेस में। साथ ही साथ टर्सरी सेक्टर जो है ना वो सर्विसेज देता है, जैसे कि यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं कि transport, storage, communication, banking, trade, इसके एग्जाम्पल हैं टर्सरी एक्टिविटीज़ के। और जो सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट है जिसमें इंडिया में जो कॉल सेंटर्स हैं, सॉफ्टवेयर कंपनीज हैं, ये बहुत ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट जनरेट करता है। Tertiary sector generates more employment than other sectors. इनमें से तीन पॉइंट को इसके आंसर में हमको लिखना है।
अब इसके आंसर में लिखेंगे फर्स्ट पॉइंट कि the tertiary sector is different from other sectors because it produces service but other two sectors produce goods, ये हम समझ चुके हैं। सेकेंड पॉइंट इसका लिखेंगे कि the activities under tertiary sector help in the development of the primary and secondary sectors. और थर्ड पॉइंट लिखेंगे tertiary sector generates more employment than other sectors and provide services like transport, banking etcetera.